अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ exercise 2.6 NBF national book foundation की जो न्यू बुक है 2024 की, इसका चैप्टर वन मैं कंप्लीट करवा चुकी हूँ, चैप्टर टू कंप्लीट करवा चुकी हूँ, आज 2.6 स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करते हैं। आज के इस लेक्चर में मैं इसके दो क्वेश्चंस करवाऊंगी, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू। इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं ये एक्सरसाइज कंप्लीट करवाऊँ, इसके रिमेनिंग जो बाकी क्वेश्चंस हैं उनके वीडियो लेक्चर्स भी बनाऊँ। तो ये है कि ये लाइक करने से, सब्सक्राइब करने से बंदे को मोटिवेशन मिलती है, तो दिल करता है कि नेक्स्ट क्वेश्चंस की वीडियो जल्द से जल्द बनाई जाए, बच्चों का इससे फ़ायदा हो सके। तो क्वेश्चन नंबर वन को करते हैं। ये वर्ड्स प्रॉब्लम है। चैप्टर वन हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा है, chapter two theory of quadratic equation, quadratic equation को सोल्व कैसे करते हैं ये सारा कुछ हम सीख चुके हैं इस चैप्टर में। तो ये वर्ड्स प्रॉब्लम है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन ही बेसिकली बनेंगी, उनको ही सोल्व करना होगा। Product of two consecutive even numbers is 120, find the numbers. हमने दो कंसेक्यूटिव इवन नंबर्स लेने हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले हम वो दो नंबर्स लेट कर लेंगे, let x and x plus two. अगर ऑड नंबर होता या मेंशन ना होता तो हम इवन मेंशन ना होता तो एक्स प्लस वन भी ले सकते थे, x, x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, इस तरह से ये कंसेक्यूटिव नंबर्स होते हैं। तो इवन नंबर था इस वजह से एक नंबर एक्स और दूसरा एक्स प्लस टू ले लिया है। X and x plus two are two consecutive even numbers, are two consecutive even numbers. ये दो कंसेक्यूटिव इवन नंबर्स हैं। अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन दोनों का प्रोडक्ट क्या है, 120 है। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन के क्वेश्चन में कंडीशन क्या बताई गई है, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन। अब क्वेश्चन के अंदर ये कंडीशन बताई गई है कि इन दो कंसेक्यूटिव इवन नंबर्स का जो प्रोडक्ट है वो 120 के इक्वल है। तो ये इक्वेशन बन गई है। अब इस इक्वेशन को हम सिंप्लीफाई कर लेंगे। एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स हो जाएगा, ये प्लस ट्वेंटी है, इस साइड पे आके minus twenty equal to zero. तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। अब इसके दो फैक्टर्स बनाने हैं कि मल्टीप्लाई करने से minus one twenty x square आए और प्लस या माइनस करने से टू आए, तो इसके दो फैक्टर्स बन सकते हैं ट्वेल्व और टेन। क्योंकि प्लस टू है तो plus twelve x minus ten x करेंगे तो प्लस टू एक्स आएगा और मल्टीप्लाई करने से plus minus minus twelve ten are one twenty. ये कैसे पता चला है कि ट्वेल्व और टेन इसके दो फैक्टर्स बन सकते हैं, इसके लिए यहाँ पे इस तरीके से फैक्टर्स बना सकते हैं। तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि ये दो इसके फैक्टर्स बने हैं।
एक्स स्क्वायर आ जाएगा, फिर twelve x minus ten x, तो ये प्लस टू एक्स आ जाएगा और मल्टीप्लाई करने से माइनस ट्वेंटी बन जाएगा। माइनस ट्वेंटी इसी तरह पहली दो वैल्यूज़ में से एक्स कॉमन ले लेंगे, x plus twelve minus ten common लेंगे तो ten twelve are one twenty. Factorization में ये हमेशा दोनों फैक्टर्स सेम बनाने होते हैं, अगर ये सेम हो तभी हमारे ये वाले फैक्टर्स ठीक होती हैं। तो यहाँ से एक्स प्लस ट्वेल्व कॉमन आ गया, बाकी अंदर एक्स माइनस टेन रह जाएगा। तो इन दोनों फैक्टर्स को अब ज़ीरो के इक्वल लिख लेंगे, x plus twelve is equal to zero और x minus ten is equal to zero. तो एक्स की एक वैल्यू माइनस ट्वेल्व आ जाएगी और दूसरी वैल्यू एक्स की टेन आ जाएगी। अब क्या ये दोनों ही इसका सोल्यूशन है या फिर कोई एक है, तो हम यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं, वेरीफाई भी कर सकते हैं। वैसे ये एक्स्ट्रा है, क्वेश्चन के अंदर करें या ना करें आपकी अपनी मर्जी है। इक्वेशन ये थी x x plus two is equal to one twenty. अगर मैं यहाँ पे माइनस ट्वेल्व पुट करूँ, क्या ये इसको सेटिस्फाई करता है इस इक्वेशन को? एक्स की जगह पे माइनस ट्वेल्व और यहाँ पे one twenty, minus twelve minus twelve plus two minus ten, तो माइनस टेन मल्टीप्लाई ट्वेल्व तो प्लस वन ट्वेंटी, इसका मतलब है one twenty is equal to one twenty. यहाँ पे ये मैंने सॉल्व किया, माइनस ट्वेल्व इसका सोल्यूशन है। अब टेन को चेक करते हैं इसके अंदर पुट करके, टेन एक्स की जगह पे ten plus two is equal to one twenty, ten इसी तरह टेन और टू ट्वेल्व आ जाएगा और यहाँ पे वन ट्वेंटी, तो twelve ten are one twenty is equal to one twenty. इसका मतलब है टेन भी इसका सोल्यूशन है। वेरीफाई करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज आंसर जस्ट यही होगा। तो ये दो वैल्यूज़ आ गई, हम सोल्यूशन सेट में लिख सकते हैं माइनस ट्वेल्व और टेन, ये इसका आंसर आ गया है कि ये दोनों इस गिवन कंडीशन को सेटिस्फाई भी करते हैं। इस गिवन कंडीशन को आप पुट करके वेरीफाई भी कर लिया है, ये इसको सेटिस्फाई भी करते हैं। ये रफ है, ये आपकी अपनी चॉइस है, करना चाहें तो कर दें देखने के लिए कि क्या ये वाकई ही हमारा आंसर जो आया है वो इसका सोल्यूशन है या नहीं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है जिसकी स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे लिख ली है, the sum of a positive number and its square is three eighty, find the number. तो दो नंबर, एक पॉजिटिव नंबर लेना है और फिर उसका स्क्वायर लेना है, दोनों का सम थ्री एटी के इक्वल है। अब कुछ बच्चों के माइंड में यहाँ पे क्वेश्चन होगा कि बुक के अंदर यहाँ पे सम नहीं डिफरेंस है, तो वहाँ पे मिस्टेक है, उसको करेक्ट कर लेना है सम। इसकी रीज़न क्या है कि अगर मैं मैंने डिफरेंस से भी सोल्व किया था बट सोल्व नहीं होता, तो डिफरेंस क्या है कि एक नंबर लें एक्स, उसके स्क्वायर का अगर उसमें से डिफरेंस लें वो थ्री एटी के इक्वल है। मैंने यहाँ पे डिफरेंस लिया है, इसको सोल्व किया है, x square minus x square ये इस साइड पे आएगा minus three eighty, minus common लेंगे एक्स स्क्वायर प्लस ये माइनस हो जाएगा, इसका साइन चेंज, तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन। दो ऐसे नंबर लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से थ्री एटी और प्लस माइनस करने से एक्स आए, तो थ्री एटी के इस तरीके से मैंने फैक्टर्स बनाए हैं, तो ट्वेंटी और नाइनटीन इसके फैक्टर्स बनते हैं। अब माइनस एक्स चाहिए तो माइनस ट्वेंटी प्लस नाइनटीन लिखेंगे तभी माइनस एक्स आएगा, बट मल्टीप्लाई करने से प्लस थ्री एटी चाहिए तो प्लस माइनस तो माइनस होता है, प्लस थ्री एटी नहीं बनता, मतलब फैक्टर्स इसके नहीं बन सकते।
बात रहेगी क्वाड्रेटिक फार्मूला की कि फैक्टर्स नहीं बनते तो फिर क्वाड्रेटिक फार्मूला लगाया जाता है। ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस वन, सी की वैल्यू ये। क्वाड्रेटिक फार्मूला से ये आंसर आया जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करता। तो this expression is undefined in the set of real number, ये इस रियल नंबर्स के सेट के लिए अनडिफाइंड है, तो मतलब क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक है, डिफरेंस से ये सोल्व नहीं हो सकता। हो सकता था अगर यहाँ माइनस थ्री एटी होता कि पॉजिटिव नंबर का और उसके स्क्वायर का जो डिफरेंस है वो माइनस थ्री एटी के इक्वल है, फिर ये सिंप्लीफाई कर सकते थे, बट इसको सोल्व नहीं कर सकते, अनडिफाइंड है। तो मैंने ये फर्स्ट ईयर की बुक में भी क्वेश्चन चेक किया है, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन है एक्सरसाइज 4.10 में, तो सेम यही क्वेश्चन है बट यहाँ प्लस के साथ है, सम के साथ है मीन्स। तो इस क्वेश्चन को सम के साथ सोल्व करेंगे। The sum of a positive number and its square is 380, find the numbers. तो हम एक नंबर लेट कर लेंगे कि let x be a positive number, let x be a positive number. अगर x एक पॉजिटिव नंबर हो तो फिर अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, तो क्वेश्चन के अंदर जो कंडीशन है अब उसके मुताबिक इसकी इक्वेशन बना लेंगे। According to given condition, question के अंदर क्या कंडीशन है, sum of a positive number and its square, तो इस नंबर और इसके स्क्वायर का सम किसके इक्वल है, 380 के इक्वल है, तो फिर वो नंबर फाइंड करें। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स ये इस साइड पे ले आएंगे, minus three eighty is equal to zero. अब इसके दो फैक्टर्स बना सकते हैं, दो ऐसे नंबर्स जिनको प्लस माइनस करने से एक्स आए और मल्टीप्लाई करने से ये आए, तो plus twenty x minus nineteen x, answer आ जाएगा प्लस एक्स, ट्वेंटी को नाइनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो माइनस थ्री एटी भी बन जाएगा, minus three eighty is equal to zero. तो यहाँ से एक्स कॉमन ले लेंगे, x plus twenty minus nineteen common लेंगे ताकि अंदर प्लस बना सकें, तो नाइनटीन ट्वेंटी ज़ार थ्री एटी होता है। तो यहाँ पे अब इसके दो फैक्टर्स, ये दोनों सेम है, it means हमारे ये फैक्टर्स भी ठीक हैं। तो x माइनस नाइनटीन और x प्लस ट्वेंटी कॉमन लेंगे या डायरेक्ट एक दोनों में से ये और दूसरा फैक्टर ये, तो दोनों को ज़ीरो के इक्वल लिखेंगे, x की एक वैल्यू नाइनटीन आ जाएगी और दूसरी माइनस ट्वेंटी। अब क्या ये दोनों इसका सोल्यूशन है, चेक कर लेते हैं। वैसे क्वेश्चन के अंदर ये कहा गया था एक्स पॉजिटिव नंबर, तो सिर्फ पॉजिटिव नंबर इसका सोल्यूशन होगा। तो यहाँ पे पुट करके इसको चेक करते हैं कि क्या ये दोनों सेटिस्फाई करते हैं। पहले मैं 19 को चेक कर रही हूँ, 19 plus nineteen square is equal to three eighty, तो 19 का स्क्वायर होता है थ्री सिक्सटी वन, थ्री सिक्सटी वन में 19 ऐड करेंगे तो three eighty is equal to three eighty, ये इसका सोल्यूशन होगा। अब माइनस ट्वेंटी को चेक करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा minus twenty plus minus twenty का square is equal to three eighty, तो माइनस ट्वेंटी ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस फोर हंड्रेड।
तो इसको माइनस करेंगे 400 में से 2380 बी, दोनों इक्वल आ गए, इसका मतलब 20 सोल्यूशन है। बट ये कहा गया था कि एक्स पॉजिटिव नंबर होना चाहिए, the sum of a positive number and its square, तो दोनों ही इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो उस क्वेश्चन के अंदर आंसर सिर्फ 19 आ जाएगा। माइनस ट्वेंटी क्या है, नेगेटिव नंबर है, सो निगलेक्ट कर देंगे, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर मेंशन है कि सिर्फ पॉजिटिव नंबर लेना है। क्वेश्चन के अंदर क्या था कि सिर्फ पॉजिटिव नंबर, तो वैसे तो माइनस ट्वेंटी सेटिस्फाई करता है इस इक्वेशन को, ये जो हमारी इक्वेशन थी sum of a number and its square, तो एक नंबर लेना है एक्स, उसके स्क्वायर का सम 380, इसको सेटिस्फाई तो करती है बट पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव है, सो इसको निगलेक्ट कर देंगे, तो सोल्यूशन।